SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा नाइन विज्ञान और टेक्नोलॉजी विषय में चैप्टर नंबर सिक्स उत्तक के बारे में आगे अभ्यास करेंगे। इस चैप्टर्स के अंतर्गत दो उत्तक हमें पढ़नी है, वनस्पति उत्तक और प्राणी उत्तक। वनस्पति उत्तक के बारे में हमने अभ्यास कर लिया, अभी हम प्राणी उत्तक के बारे में अभ्यास करेंगे। प्राणी उत्तक तो सर्वप्रथम हम ये सोचते हैं कि कोशिका को O2 की ज़रूरत क्यों होती है। तो हम सबको पता है बच्चों कि कणाप सूत्र नाम की जो कोशिकांग होती है, कणाप सूत्र नाम की कोशिकांग में पोषक द्रव्यों के दहन द्वारा, मतलब पोषक द्रव्यों के ऑक्सीडेशन द्वारा एटीपी के स्वरूप में ऊर्जा मुक्त होती है और दहन या ऑक्सीडेशन करने के लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। किसकी ज़रूरत होती है? ऑक्सीजन की। कोशिका में कणाप सूत्र नाम की कोशिकांग होती है और कणाप सूत्र में पोषक द्रव्यों के दहन के लिए, पोषक द्रव्यों के दहन के लिए या पोषक द्रव्यों के ऑक्सीडेशन के लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, क्योंकि दहन या ऑक्सीडेशन नहीं होगा तब तक, दहन या ऑक्सीडेशन नहीं होगा तब तक शक्ति मुक्त होने वाली नहीं है। मतलब एक बात है, कणाप सूत्र के अंतर्गत पोषक द्रव्यों के दहन द्वारा एटीपी के स्वरूप में शक्ति मुक्त करने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। दूसरा है, कोशिका को O2 की जरूरत पूर्ण करने के लिए पेशी कोशिका द्वारा छाती की गति द्वारा श्वास लिया जाता है। कोशिका को O2 की जरूरत पूर्ण करने के लिए पेशी कोशिका द्वारा छाती की गति द्वारा श्वास लिया जाता है। श्वास द्वारा लेने वाला ऑक्सीजन, श्वास द्वारा लिया जाने वाला ऑक्सीजन फेफड़े में अवशोषित हो जाता है और रुधिर द्वारा शरीर की सभी कोशिकाओं में पहुंचता है। श्वसन क्रिया के दौरान लिया जाने वाला ऑक्सीजन फेफड़े में अवशोषित हो जाता है और शरीर की सभी कोशिकाओं में पहुंच जाता है। दूसरी बात हम सोचते हैं बेटा, तो है अधिच्छद उत्तक। इसके बारे में हम अभ्यास करेंगे। अधिच्छद उत्तक बहुत सरल उत्तक है, अधिच्छद उत्तक। तो प्राणी के शरीर को ढकने वाली या बाह्य आवरण स्वरूप में रक्षण देने वाली उत्तक, प्राणी शरीर को ढकने वाली या बाह्य आवरण के स्वरूप में रक्षण देने वाली उत्तक को हम कहते हैं अधिच्छद उत्तक या तो उपकला उत्तक। प्राणी के शरीर को ढकने वाली या बाह्य आवरण स्वरूप में रक्षण देने वाली उत्तक को हम कहते हैं उपकला या तो अधिच्छद उत्तक। और वो शरीर के अंदर रहे हुए अधिकतर अंगों को ढकती है। उपकला उत्तक या अधिच्छद उत्तक शरीर के अंदर रहे हुए अधिकतर अंगों को ढकती है। सामान्य लक्षण कौन से अधिच्छद उत्तक के?
सामान्य लक्षण कौन से अधिच्छद उत्तक के? तो अधिच्छद उत्तक की कोशिकाएं जो होती है वो एक दूसरे के साथ चुस्त रूप से जुड़ी होती है, चुस्त रूप से जुड़ी होती है और आच्छादित आवरण का एक निर्माण करती है। अधिच्छद उत्तक की कोशिकाएं एक दूसरे के साथ चुस्त रूप से जुड़ी होती है और आच्छादित आवरण का निर्माण करती है। सभी अधिच्छद के नीचे बाह्य रेशेमय आधार अपने आधार दिए जाने वाली आधार कला होती है। सभी अधिच्छद के नीचे बाह्य रेशेमय आधार देने वाली आधार कला होती है जो अन्य उत्तक से उसे अलग करती है। अधिच्छद की कोशिका के बीच सीमेंट द्रव्य बहुत कम मात्रा में होता है क्योंकि अधिच्छद उत्तक की कोशिकाएं एक दूसरे के साथ चुस्त रूप से जुड़ी होती हैं। मतलब अधिच्छद कोशिकाओं के बीच में सीमेंट द्रव्य बहुत ही कम मात्रा में होता है। अधिकतर सामान्यतः कोशिकाएं के, के बीच आंतरकोशिकीय अवकाश लगभग होता नहीं है क्योंकि अधिच्छद उत्तक की कोशिकाएं मुक्त रूप से जुड़ी होती है। अधिच्छद उत्तक की जो कोशिका है वो मुक्त रूप से जुड़ी होती है, इसीलिए आंतरकोशिकीय अवकाश भी नहीं होता है और सीमेंट द्रव्य भी बहुत कम मात्रा में होता है। जो अधिच्छद उत्तक का स्थान है वो कहाँ पर है? त्वचा कहाँ पर है स्थान? तो स्थान के रूप में है, पहला है त्वचा, फिर मुंह का अस्तर, अन्न नली, रुधिर वाहिनी का अस्तर, फेफड़े के वायुकोष्ठ, मूत्रपिंड नली का, और त्वचा, मुंह का अस्तर, अन्न नली, रुधिर वाहिनी का अस्तर, फेफड़े के वायुकोष्ठ, मूत्रपिंड नलिका इत्यादि अधिच्छद उत्तक के बने होते हैं। कार्य, अधिच्छद उत्तक विविध शारीरिक तंत्रों को विविध शारीरिक तंत्रों को एक दूसरे से अलग करने के लिए प्रतिरोध का निर्माण करती है। क्या कहा? अधिच्छद उत्तक विविध शारीरिक तंत्रों को एक दूसरे से अलग करने के लिए प्रतिरोध का निर्माण करती है। इसीलिए जो पदार्थ शरीर के बाहर निकलेगा या जो पदार्थ शरीर में प्रवेश करेगा वो अधिच्छद के स्तर में से पसार होगा, मतलब एक मेन गेट की तरह काम करती है। इसलिए विविध प्रकार की अधिच्छद उत्तक की कोशिकाओं के बीच की पारगम्यता, बाह्य वातावरण और शरीर और शरीर के विभिन्न अंगों के बीच पदार्थों की आदान प्रदान में जो अधिच्छद उत्तक है वो योगदान महत्वपूर्ण देती है, क्योंकि कोई भी पदार्थ यदि हमारे शरीर में जाएगा या शरीर से बाहर निकलेगा उन्हें अधिच्छद उत्तक में से पसार होना ही पड़ेगा। दूसरी बात है बच्चों, जो लादिशम अधिच्छद, लादिशम अधिच्छद के जो प्रकार है उसके बारे में हम देखेंगे। लादिशम अधिच्छद के प्रकार के बारे में देखेंगे तो लादिशम अधिच्छद के दो प्रकार है, एक सरल लादिशम और दूसरा है स्त्रोत लादीछम। एक सरल लादीछम, सरल लादीछम में, में हम ऐसा कह सकते हैं कि सरल लादीछम अधिच्छद की कोशिकाएं बहुत ही पतली, चपटी और नाजुक, मतलब एकदम माइल्ड अस्तर बनाने वाले एक ही स्तर में समायोजित होती है, जबकि स्तृत लादिशम में जो उनकी कोशिकाएं है एक से अधिक स्तरों में सुव्यवस्थित होती है। मतलब सरल लादिशम में जो भी कोशिकाएं एक ही स्तर में समायोजित होती है, जबकि स्तृत लादिशम में जो कोशिकाएं हैं एक से अधिक स्तरों में समायोजित होती है। सरल लादिशम का जो स्थान है रुधिरवाहिनी, फेफड़े के वायुकोष्ठ, अन्ननली और मुंह का अस्तर, जबकि स्तृत लादिशम का जो स्थान है वह त्वचा का अधिचर्म, मतलब त्वचा का आवरण जो होता है। क्या कहा? सरल लादिशम की कोशिकाएं बहुत चपटी होती है, पतली होती है और एक ही स्तर में समायोजित होती है, जबकि स्तृत लादिशम की जो कोशिका है वो अनेक स्तरों में सुव्यवस्थित समायोजित होती है। जो सरल लादिशम का जो स्थान है रुधिरवाहिनी, फेफड़े के वायुकोष्ठ, अन्ननली और मुंह का अस्तर, और स्तृत लादिशम का जो स्थान है वो है त्वचा का अधिचर्म। सरल लादिशम का जो कार्य है, सरल लादिशम लादिशम द्वारा पदार्थों का वहन पसंदगीमान प्रवेशशील पटल द्वारा होता है। सरल लादिशम द्वारा पदार्थों का वहन पसंदगीमान प्रवेशशील पटल द्वारा होता है। जबकि स्तृत लादिशम की बात करते हैं तो जो बाह्य जो कटाव होता है, जो हमारी त्वचा फटती है या कटती है, उसके सामने हमें रक्षण देता है। जो स्तृत अधिच्छद है वो बाह्य ईजा या बाह्य तकलीफ या बाह्य कटाव के सामने हमारी त्वचा को रक्षण देता है। फिर है बच्चों स्तंभीय अधिच्छद, फिर है स्तंभीय अधिच्छद। स्तंभीय अधिच्छद कोशि उत्तक की कोशिकाएं लंबी होती है, लंबी होती है, उनकी लंबाई ज़्यादा होती है, चौड़ाई कम होती है। स्तंभीय, स्तंभ जैसी, लंबाई ज़्यादा चौड़ाई कम होती है। और इस उत्तक आंत का अंदर का स्तर बनाती है और अभिशोषण और स्त्राव क्रिया में मदद करती है। क्या कहा? यह उत्तक जो है आंत का अंदर का स्तर बनाती है, अभिशोषण और स्त्राव के लिए मदद करती है। फिर पक्ष्मल अधिच्छद या तो पक्ष्माभि अधिच्छद, पक्ष्माभि अधिच्छद, ये जो पक्ष्माभि अधिच्छद है वो स्तंभीय अधिच्छद का ही एक प्रकार है। स्तंभीय अधिच्छद कुछ समय के पश्चात पक्ष्मल अधिच्छद में रूपांतरित हो सकती है। ये पक्ष्माभि अधिच्छद या पक्ष्माभि उपकला की उत्तक की कोशिका की मुक्त सतह पर एक छोटी छोटी बाल जैसी रचना होती है, छोटे छोटे रोम जैसी रचना होती है, जिसको हम पक्ष्म कहते हैं। ये पक्ष्म की गति, जो श्वास नली में या पक्ष्मल या पक्ष्माभी उपकला के पक्ष्मों की गति श्लेष्मों को बाहर की ओर धकेलती है और उस प्रदेश को स्वच्छ बनाती है। जो सूक्ष्म रोम होते हैं, बराबर, वो सूक्ष्म रोम क्या करते हैं? पक्ष्म कहलाते हैं। वो पक्ष्मों की गति द्वारा श्लेष्म को बाहर की ओर स्थानांतरित किया जाता है और उस प्रदेश को स्वच्छ किया जाता है। फिर है बच्चों घनाकार उपकला या तो घनाकार अधिच्छद। तो घनाकार अधिच्छद की बात करें, घन मतलब समघन, मतलब इस इस उत्तक की कोशिकाएं लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में समान होती है। यह उत्तक मूत्रपिंड नलिका और लार ग्रंथि की नलिका का अस्तर बनाती है और यांत्रिक आधार देती है। यह उत्तक मूत्रपिंड नलिका और लार ग्रंथि के नलिका का अस्तर बनाती है और यांत्रिक आधार देती है। नेक्स्ट पॉइंट, यह अधिच्छद उत्तक की कोशिकाएं अधिकतर विशिष्टता वाली पेशी उत्तक, कौन सी उत्तक की सतह पर द्रव्यों का स्त्राव करती है और ग्रंथि कोशों की तरह भी कार्य करती है। इस उत्तक की कोशिकाएं, इस उत्तक की कोशिकाएं उत्तक की सतह पर द्रव्यों का स्त्राव करती है और ग्रंथि कोशों की तरह काम करती है। कई बार घनाकार उपकला उत्तक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ जाता है और बहुकोशीय ग्रंथि का निर्माण करता है। कई बार क्या हो रहा है, घनाकार उपकला उत्तक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ जाता है, घनाकार उपकला उत्तक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ जाता है और बहुकोशिकीय ग्रंथि का निर्माण करता है। उसे हम क्या कहते हैं? ग्रंथीय अधिच्छद, ग्रंथीय अधिच्छद। धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलता रहे। धन्यवाद।